देखो आज हम लोग है ना Kinematics का एचसीवी का क्वेश्चंस का सॉल्यूशन है ना निकालना स्टार्ट करेंगे। इसमें हम लोग है ना डिटेल डिस्कशन करेंगे। इसमें एक्चुअली एचसीवी का लगभग है ना सारा क्वेश्चंस आपके सामने एक एक करके रखा जाएगा। इसमें से कुछ हम आपको बताएंगे जहां आपको एक्स्ट्रा कंसेप्ट का जरूरत पड़ेगा या अलग अलग टॉपिक्स पे बेस्ट क्वेश्चन होगा, वो सब हम आपको गाइड करेंगे। और कुछ क्वेश्चंस छोड़ा जाएगा जिसको आपको खुद से करना है, तो जहां भी थोड़ा सा इजी क्वेश्चन दिखेगा उसको आपको छोड़ा जाएगा। तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं, वो आपको भी बनाना है और कुछ हम आपके साथ चल रहे हैं। तो चलिए देखिए हमारे पास एचसीवी में ये इसमें इसमें एक्चुअली है ना उसका ऑब्जेक्टिव, मल्टीपल चॉइस और एक्सरसाइज सारा का सारा क्वेश्चन इन्वॉल्व है, ठीक है, तो ध्यान रखना। लिखा है motor car is going due north at a speed of 50 kilometre per hour, it takes a 90 degree left turn without changing the speed, the change in velocity of the car is about. देखो बहुत सारे बच्चों के अंदर एक मिसकंसेप्ट डेवलप है क्या ना कि अगर यहाँ पे लिखा है without without changing the speed तो उसको लगता है कि वेलोसिटी कांस्टेंट है। नहीं भाई, स्पीड कांस्टेंट है, स्पीड कांस्टेंट है, लेकिन यहाँ पे वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है, वेलोसिटी इज नॉट कांस्टेंट। कारण क्या है? Due to change in direction, due to change in direction, direction में चेंज करने के कारण वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है लेकिन स्पीड कांस्टेंट है। तो क्वेश्चन जैसे बोलता है उस हिसाब से आप फिगर बनाइए और सॉल्व कीजिए। देखिए जैसे पहले तो आपको ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ आप यहाँ बना ले, ये आपके पास आता है ईस्ट, ये रहा नॉर्थ, ये हम लोग के पास है वेस्ट और ये है साउथ, ठीक है। आपका पास लिखा है स्पीड है 50 किलोमीटर पर आवर, नॉर्थ की तरफ जा रहा है 50 किलोमीटर पर आवर से जा रहा है। तो शुरुआत में जो इनिशियल वेलोसिटी है वो नॉर्थ की तरफ है, इनिशियल वेलोसिटी नॉर्थ की तरफ है 50 kilometre per hour. Without change in speed it makes 90 degree left turn. अच्छा अगर यहां से आप लेफ्ट टर्न लीजिएगा तो नॉर्थ जाते हुए अगर आप लेफ्ट टर्न लीजिएगा तो अब आप वेस्ट की तरफ जाइएगा, स्पीड वही रखना है, ठीक है। तो आप जब यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी लिखेंगे तो this is again 50 kilometre per hour. चलो भाई दोनों को वेक्टर फॉर्म में लिखो, तो तुम्हारा इनिशियल वेलोसिटी का वेक्टर फॉर्म हो जाएगा 50 के साथ जे कैप, और तुम्हारे फाइनल वेलोसिटी का वेक्टर फॉर्म हो जाएगा 50 के साथ माइनस आई कैप। जब आप निकालने जाओगे change in velocity which is a vector, तो आप फाइनल वेलोसिटी में से आप इनिशियल वेलोसिटी को माइनस करना, तो आपके पास आएगा ये फाइनल वेलोसिटी में आ गया 50 के साथ माइनस आई कैप, और इनिशियल वेलोसिटी में हो गया 50 के साथ J cap. So it is, so it is fifty के साथ माइनस आई कैप को रहने दो और यहाँ प्लस फिफ्टी के साथ माइनस जे कैप को करो। ऐसा माइनस आई कैप और माइनस जे कैप इसलिए लिख दिया गया ताकि आप ये पता कर पाए कि minus i cap is for west direction and minus j cap is for south direction. तो आप इसको ऐसे भी बोल सकते हो कि जब आप इसका मैग्नीट्यूड लिखोगे ना, चेंज इन वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड लिखोगे तो वो आपका अंडर रूट 50 का स्क्वायर और 50 का स्क्वायर आएगा, जो आप सॉल्व करने से 50 रूट टू आएगा और रूट टू का वैल्यू 1.414 पुट कर दोगे तो it is about to be 71 kilometre per hour के आसपास आएगा। और इसका डायरेक्शन होगा माइनस आई कैप के कारण वेस्ट और माइनस जे कैप के कारण साउथ, तो इसका डायरेक्शन होगा साउथ वेस्ट। तो मैग्नीट्यूड है चेंज इन वेलोसिटी का 71 किलोमीटर पर आवर और उसका डायरेक्शन है साउथ वेस्ट। 70 किलोमीटर अप्रॉक्स वही है, और south west 70 kilometre south west, ये बी वाला आंसर 71 72 आएगा जब आप 50 को रूट टू से मल्टीप्लाई कीजिएगा, ठीक है। तो याद रखिएगा विदाउट चेंजिंग स्पीड का मतलब स्पीड कांस्टेंट होता है, वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं होता है। वेलोसिटी तो तब तब बदलेगा, वेलोसिटी तीन कारण से बदलेगा। अगर आप मैग्नीट्यूड में चेंज कर दो तो भी बदलेगा, अगर आप वेलोसिटी में चेंज कर दो तो भी बदलेगा, और अगर आप दोनों में चेंज कर दो तो भी बदलेगा, ठीक है। चलो बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। लिखा particle has a velocity u towards east at t equals to 0, its acceleration is towards west and is constant. Let xa and xb be the magnitude of displacement in first 10 seconds and the next 10 seconds. तुमको बताना इसमें से क्या होगा। देखिए मेरे हिसाब से डी आंसर करेक्ट है। रीजन ये है कि आपको ये पता नहीं है कि एक्सेलरेशन कितना है। अगर एक्सेलरेशन कम होगा, देखिएगा समझिएगा, बहुत ध्यान से समझिएगा, जब ऐसा आंसर बोला जाए ना तो थोड़ा सा केयरफुल रहना होता है। मान लीजिए जैसे मोशन यहाँ से चल रहा है, स्टार्ट हुआ है, एक बॉडी है जो राइट की तरफ एक बड़े वेलोसिटी से चल रही है, वेलोसिटी इसका बहुत बड़ा है, हाई वेलोसिटी, लेकिन इसका अपोज करने वाला एक्सेलरेशन कम है।
एक्सेलरेशन है तो अपोजिट, क्वेश्चन में लिखा हुआ है, लेकिन ये एक्सेलरेशन काफी लो है, तो बॉडी स्ट्रेट लाइन पे बहुत दूर तक जाएगा और हो सकता है, हो सकता है, हो सकता है, हो सकता है कि 10 सेकेंड और 10 सेकेंड में बॉडी रिटर्न ना आवे। 10 सेकेंड और 10 सेकेंड जो दो 10 सेकेंड है उसमें बॉडी रिटर्न ही ना हो। तो आप ऐसा मानिए कि पहला 10 सेकेंड में ज्यादा डिस्टेंस कवर करेगा और अगले 10 सेकेंड में थोड़ा कम डिस्टेंस कवर करेगा, अगर बॉडी नहीं रिटर्न हुआ तो। तो पहला 10 सेकेंड में ज्यादा डिस्टेंस कवर करेगा और दूसरे 10 सेकेंड में थोड़ा कम डिस्टेंस कवर करेगा। मतलब आप बोल सकते हो कि sir X is greater than X B. हम लोग 10-10 सेकेंड का बात कर रहे हैं, 10 सेकेंड और 10 सेकेंड्स। लेकिन अगर मान लीजिए स्पीड थोड़ा कम है, स्पीड थोड़ा कम है और एक्सेलरेशन बहुत ज्यादा है, स्पीड कम है और एक्सेलरेशन ज्यादा है, तो क्या हो सकता है? अगर आपका, अगर आपका स्पीड कम है और मान लो एक्सेलरेशन बहुत बड़ा है, एक्सेलरेशन बहुत बड़ा है, ठीक है, तो इस केस में क्या होगा कि जो तुम्हारा इनिशियल वेलोसिटी है जो कम है और एक्सेलरेशन जो निगेटिव है और ज्यादा है, इस केस में क्या होगा ना कि बॉडी थोड़ी दूर के बाद से ही ये रिटर्न आ जाएगा, ये बॉडी रिटर्न होने लगेगा और रिटर्न होने के बाद, रिटर्न होने के बाद, रिटर्न होने के बाद ये लगातार चलते रहेगा। अब इस बार 10 सेकंड में जो तुम्हारा कवर्ड स्पीड है वो थोड़ा कम होगा, सॉरी कवर्ड डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट कम होगा, और हो सकता है अगला 10 सेकंड बहुत बड़ा हो, अगला 10 सेकंड बहुत बड़ा हो, स्क्रीन इधर नहीं जा रहा है, अगला 10 सेकंड बहुत बड़ा हो। तो देखिए इंफॉर्मेशन इस तरीके का अवेलेबल नहीं है कि हम एक्स ए और एक्स बी में कोई डेफिनेट रिलेशन लिख सके, ठीक है। बड़ा हो सकता है, कोई बड़ा हो सकता है, कोई छोटा हो सकता है, इवन बराबर भी हो सकता है। अगर ये मल्टीपल चॉइस रहता तो हम ए बी सी तीनों टिक कर लेते, हाँ भाई 10 सेकंड में बड़ा भी हो सकता है, बराबर भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो information is insufficient to decide the relation of X A and X B, समझे? ध्यान से देखना, समझना। थोड़ा आगे बढ़ो। लिखा है person travelling on straight line moves with a uniform velocity v1 for some time and with uniform velocity v2 for the next equal time, the average velocity is given by. इसको आप खुद से बनाइएगा, इसको आपको खुद से बनाना है, ठीक है। आगे बढ़िए। लिखा है person travelling on a straight line moves with a uniform velocity v1 for distance x and with a uniform velocity v2 for the next equal distance, the average velocity. याद आ रहा है? एकदम ऐसा ही क्वेश्चन किए हो ना बैचेस के अंदर, तो इसको खुद से करना है, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चन आपको लिखा है stone is released from an elevator going up with an acceleration a. The acceleration of the stone after the release is. देखिए एलिवेटर ऊपर जा रहा है, मतलब लिफ्ट ऊपर जा रहा है, सही। आप एक फिगर को समझिएगा आराम से, देखिए मान लीजिए ये एलिवेटर है, इसमें कोई एक पर्सन खड़ा है, एलिवेटर का एक्सेलरेशन ऊपर है, acceleration of elevator is a upward, ठीक है। अब अगर कोई पर्सन इसके अंदर इसी स्टोन को रिलीज कर दे तो आफ्टर रिलीज, आफ्टर रिलीज जो हमारा एक्सेलरेशन ऑफ स्टोन होगा ना, जो एक्सेलरेशन ऑफ स्टोन होगा वो होगा जी के बराबर डाउनवर्ड, जी के बराबर डाउनवर्ड। हाँ, यहाँ कोई अगर तुमसे रिलेटिव एक्सेलरेशन पूछ ले, यहाँ कुछ और पूछ ले तो एक अलग बात है, लेकिन एक बार हाथ से छूटने के बाद स्टोन का एक्सेलरेशन जी के बराबर होगा, होगा डाउनवर्ड। तो डी आंसर है जी डाउनवर्ड। हाँ, रिलेटिव एक्सेलरेशन बोलेगा, किसी और के रिस्पेक्ट में बोलेगा तो आप निकाल लीजिए, लेकिन मेरा हाथ से, मेरे हाथ में मान लीजिए इंडिकेटर है और हम इसको छोड़ दिए तो मेरे हाथ से छूटने के बाद अब ये मेरे इन्फ्लुएंस में नहीं है, इसका एक्सेलरेशन कितना होगा, तो जो मेरा जी है डाउनवर्ड एक्सेलरेशन है वही है, ठीक है। एक्सेलरेशन ऐसा है, स्पीड किसके बराबर होगा, तो जो फ्रेम रहेगा उसका, तो वो कहीं मिल जाए कुछ क्वेश्चन निकाले। क्वेश्चन नंबर सिक्स लिखा है person standing near the edge of the top of a building throws two balls A and B. The ball A is thrown vertically upward and B is thrown vertically downward with the same speed. The ball A hits the ground with a speed VA and the ball B hits the ground with a speed VTB. We have, दोनों बराबर होगा। अगर आप एयर रेजिस्टेंस को नहीं लेते हैं ना, तो दोनों का फाइनल वेलोसिटी जब वो ग्राउंड को हिट करेगा ना, दैट शुड बी इक्वल। हम इस पे आपको बहुत सारा चीज बता रहे हैं, जरा गौर कीजिए। मेरा आंसर है सी, दोनों बराबर होगा। कैसे होगा जरा देखो। देखो इसको बहुत अच्छे तरीके से तुम अगर पढ़ना चाहो ना तो इसको एनर्जी कंजर्वेशन से सीखने का कोशिश करो। मान लो ये टावर है और यहां से आप एक बॉल को ऊपर की तरफ फेंके हैं भी से। चलो हम तीन अलग अलग फिगर बना देते हैं। ये टावर है और एक बॉल को आप यहां से नीचे की तरफ फेंके हैं बी से, और वही टावर है, और एक बॉल को आप एक एंगल पे फेंके हैं भी से। अगर तीनों ही भी है तो विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, नीचे वाले ग्राउंड के रिस्पेक्ट में अगर तुम बात करोगे, नीचे वाले ग्राउंड के रिस्पेक्ट में अगर तुम बात करोगे तो देखो होगा क्या, मोशन को समझना। ये भी थोड़ा ऊपर जाएगा और उसके बाद लौटेगा जब यहाँ, तो ये फिगर जो है वो पहले वाले फिगर के साथ सेम हो जाएगा। बोलो सही है? मतलब ये आपका फिगर वन है, ये आपका फिगर टू है, ये आपका फिगर थ्री है। तो आप अगर ध्यान से देखोगे तो वन फिगर और टू फिगर सेम हो गया ना। अब तीसरा आ जाओ, तीसरा में ये ऐसे फेंका गया है तो ये भी जब लौटेगा तो सेम लेवल में पहुंचेगा, तो वही स्पीड भी से ये नीचे की तरफ आ रहा है। हम आपको बस कहना ये चाहते हैं ना कि इन तीनों में ए पॉइंट को आप इनिशियल मान लीजिए और ग्राउंड को बी मान लीजिए तीनों में। तो इनिशियली ए पे सबके पास काइनेटिक एनर्जी है और पोटेंशियल एनर्जी है एमजीएच, काइनेटिक है और पोटेंशियल एनर्जी है एमजीएच, हर किसी के पास सेम है। काइनेटिक है और पोटेंशियल एनर्जी है यहां भी एमजीएच, और काइनेटिक एनर्जी है और पोटेंशियल एनर्जी है यहां भी एमजीएच, मतलब तीनों का इनिशियल एनर्जी सेम है। तो जब वो ग्राउंड से टकराएगा ना तो तीनों का फाइनल एनर्जी भी सेम है। मान लो जैसे यहाँ पे जब ये ग्राउंड से टकराया तो वीए से टकराया, यहाँ पे जब ये ग्राउंड से टकराया तो वीबी से टकराया, और यहाँ पे जब ये ग्राउंड से टकराया तो वीसी से टकराया, मान लो ऐसा। जस्ट एक मिनट, हाँ। तो जब ये तीनों नीचे जमीन पे टकराएगा ना तो उनका फाइनल एनर्जी भी सेम होगा। फाइनल एनर्जी में बिकॉज ये सेम लेवल पे आ गया तो सभी का, तीनों का पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाएगा, हर किसी का पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पे जीरो हो जाएगा, क्योंकि जब ग्राउंड पे पहुंच गया तो पोटेंशियल एनर्जी कोई हाइट तो है नहीं, पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाएगा। तो याद रखना सबका काइनेटिक एनर्जी भी जीरो, सॉरी जीरो नहीं, सबका काइनेटिक एनर्जी सेम होगा, और काइनेटिक एनर्जी सेम करोगे ना तो हर किसी का स्पीड सेम आ जाएगा। तो चाहे किसी भी एंगल पे आप फेंको ना, ये भी एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि हम है ना किसी हाइट से किसी बॉल को किसी एंगल पे फेंकते, किसी हाइट से किसी बॉल को अलग अलग एंगल पे फेंकते, एक बार फेंकेंगे जीरो डिग्री पर, एक बार फेंकेंगे नब्बे डिग्री पर, एक बार फेंकेंगे डाउनवर्ड, एक बार पैंतालीस, एक बार तीस। अगर हम सेम स्पीड से फेंकेंगे तो ग्राउंड को जब हिट करेगा तो क्या स्पीड सेम होगा? बिल्कुल सेम होगा, क्योंकि एनर्जी को एंगल से कोई मतलब नहीं है। एनर्जी एक स्केलर क्वांटिटी है, उसको एंगल से कोई मतलब नहीं है, बस शुरुआत का एनर्जी और फाइनल एनर्जी सेम होगा। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान रखना।
लिखा है in a projectile motion the velocity is always perpendicular to acceleration, is never perpendicular to acceleration, is perpendicular to acceleration for one instant only, is perpendicular to acceleration for two instants. सोचिए प्रोजेक्टाइल में वेलोसिटी और एक्सेलरेशन कहां परपेंडिकुलर हो सकता है? बस एक जगह, और वो जगह कौन है? तो वो जगह है आपका मैक्सिमम हाइट। जब आप प्रोजेक्टाइल का बात करते हैं, बॉडी को यहां से प्रोजेक्ट किया गया और ये बॉडी यहां मूव करता हुआ गिरा, तो जैसा कि बार बार बात हुआ है कि जब हमारा प्रोजेक्टाइल मोशन होता है तो उसका जो वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट है वो कांस्टेंट होता है। वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट कांस्टेंट होता है, वाई कंपोनेंट वेरिएबल होता है। अब देखिए यहां पे बोला गया हाईएस्ट पॉइंट, हाईएस्ट पॉइंट देखिए, हाईएस्ट पॉइंट पे वेलोसिटी का डायरेक्शन और जो वहां एक्सेलरेशन का डायरेक्शन है, एक्सेलरेशन तो हमेशा ही डाउनवर्ड होता है, लेकिन हाईएस्ट पॉइंट पे जब तुम देखोगे ना तो एक्सेलरेशन का डायरेक्शन और जो वेलोसिटी का डायरेक्शन है वो हमेशा एक दूसरे के साथ 90 बनाता है फॉर द इंस्टेंट जब बॉडी अपने हाईएस्ट पॉइंट पे हो। तो केवल is perpendicular to the acceleration for one instant, केवल एक इंस्टेंट पे है ना वेलोसिटी जो है वो हमारा एक्सेलरेशन के ऊपर परपेंडिकुलर होगा, केवल एक बार, कहा? मैक्सिमम हाइट पर। लिखा है two bullets are fired simultaneously horizontally and with different speed from the same place, which bullet will hit the ground first? कौन सा बुलेट ग्राउंड को पहले हिट करेगा? देखिए फर्स्ट हिट करने का मतलब है टाइम फाइंड करना, और हम आपको इसको हॉरिजॉन्टल केस में रखेंगे। दोनों बुलेट साइमल्टेनियसली ग्राउंड को हिट करेगा। अभी आता कैसे है तो उसके लिए आपके पास जो हम लोग हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल पढ़ के रखे हैं वहां से कंसेप्ट बनता है। देखिए मान लीजिए जैसे आप किसी प्रोजेक्टाइल को यहां से फेंके, जब आप प्रोजेक्टाइल को किसी एक हाइट एच से फेंकते हैं तो उसका वेलोसिटी पूरा का पूरा एक्स में होता है, वो इस तरह का पाथ फॉलो करता हुआ कहीं गिरता है, ठीक है, ये फॉलो करता हुआ गिरता है। अगर आप यहाँ पे पॉइंट को ए कह दें, नीचे वाला टावर का हाइट बी कह दें, यहाँ पे इस पॉइंट को आप सी कह दें, तो आप देख पाएंगे कि फेंकते समय सारा का सारा वेलोसिटी मेरा एक्स कंपोनेंट में है। There is no initial velocity component along y axis. अब सोचिए जब वो ग्राउंड को हिट कर रहा है तो नीचे वाले डायरेक्शन को हम लोग मान लो पॉजिटिव ले लेते हैं, तो क्या मेरे एस वाई का वैल्यू एच होगा? तो एक्सेलेरेशन भी तो नीचे की तरफ है, ए वाई मेरा जी होगा। तो थोड़ा सब कुछ को यूज कीजिए ना सीधा इक्वेशन ऑफ मोशन में लिख सकते हैं S Y is equals to U Y T plus half acceleration y and t square. S y को हम लिख दिए एच, यू वाई वाला टर्म जीरो है, यहाँ हो गया वन बाई टू, ये मेरा एक्सेलेरेशन वाई, अभी हम लोगों को जी लेना है और यहाँ टाइम लगा टी। तो आपके पास जो टाइम आएगा वो होगा root under two h by g, इतना टाइम है। अब जरा देखो इस टाइम के इक्वेशन में जो बता रहा है कि ग्राउंड पे उसको पहुँचने में कितना समय लगेगा, इस टाइम में कहीं वेलोसिटी नहीं है, क्योंकि आप तीनों प्रोजेक्ट मतलब दोनों बुलेट्स को आप हॉरिजॉन्टली फेंके थे एक सेम हाइट से, तो अगर हाइट सेम है ना तो ग्राउंड पर पहुँचने में समय भी सेम लगेगा, ठीक है। चाहे आप हॉरिजॉन्टली उसको किसी भी स्पीड से फेंकिए, कम से फेंकिए ज्यादा से फेंकिए, अगर आप हॉरिजॉन्टल फेंक रहे हैं तो ग्राउंड तक पहुँचने में उसको सेम टाइम लगेगा। Same time for any speed in horizontal direction. याद रखना हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में फेंकना है, ऊपर नीचे एंगल करके फेंकोगे तो टाइम बदल जाएगा, हॉरिजॉन्टली फेंकोगे तो सब केस में टाइम सेम रहेगा, ऊपर नीचे एंगल करके फेंकोगे टाइम बदल जाएगा, हॉरिजॉन्टली फेंकोगे टाइम सेम लगेगा, ठीक है। तो जैसा हम आपको बोले थे कि वहाँ टाइम सेम वाला आंसर होगा। बोथ विल रीच साइमल्टेनियसली, दोनों ग्राउंड को सेम टाइम में रीच करेगा क्योंकि उसको सेम स्पीड से आप, सॉरी सेम हाइट से आप फेंके, सेम हाइट से आप फेंके, ठीक है। अलग अलग स्पीड है, स्पीड से मतलब लिखा है the range of a projectile fired at an angle of 15 degree is 50 meter. If it is fired with the same speed at an angle of 45, its range will be. देखो अगर 15 डिग्री पे फेंके उसका रेंज 50 मीटर है तो 45 पे तो उसका रेंज 50 से ज्यादा होगा ही होगा, पूरा बनाने का भी जरूरत नहीं, ठीक है। तो देखो 25 नहीं होगा, 37 नहीं होगा, 50 फिर से नहीं आएगा, 45 इज योर आंसर, 100। देखिए 45 डिग्री पे सबसे बड़ा रेंज आता है, तो अगर 15 डिग्री पे 50 मीटर है तो 45 डिग्री पे तो उससे ज्यादा ही होगा। 45 डिग्री पे रेंज क्या होता है? मैक्सिमम। अगर आपका एंगल ऑफ प्रोजेक्शन 45 डिग्री हो तो याद कीजिए कि रेंज होता है मैक्सिमम। तो जब मेरा थीटा का वैल्यू 15 डिग्री है और क्वेश्चन में रेंज मेरा 50 मीटर दिया है, तो जब मेरा थीटा 45 डिग्री होगा <clears throat> तब जो रेंज होगा वो तो 50 मीटर से ज्यादा होगा ही। तो 50 मीटर से ज्यादा एक ही ऑप्शन है, दैट इज 100 मीटर।
लिखा है two projectiles A and B are projected with angle of projection 15 for the projectile A and 45 for the projectile B. If RA and RB be the horizontal range for the two projectiles, then अब यहाँ पे इसलिए मेरा बोलना, अभी हम पीछे कितना डेफिनेट वॉइस से बोल रहे थे, लेकिन अभी क्यों नहीं बोल रहे? अभी इसलिए नहीं बोल रहे क्योंकि यहाँ पे स्पीड के बारे में कुछ मेंशन नहीं, स्पीड के बारे में कुछ मेंशन नहीं। पढ़ो, two projectile A and B are projected with angle of projection 15 for the projectile A and 45 for the projectile B. Angle के बारे में नॉलेज है 15 और 45, लेकिन स्पीड के बारे में कुछ नहीं। तो हम यहाँ पे डिसाइड कर ही नहीं सकते कि क्या होगा। स्पीड अगर सेम रहता तो एंगल के बेसिस पे फिर से बोल देते कि 45 वाला का रेंज बड़ा है, लेकिन यहाँ स्पीड के बारे में कुछ है ही नहीं, तो इंफॉर्मेशन इज इनसफिशिएंट। और फिर से अगर मान लो सेम स्पीड रहता तो कौन सा रेंज बड़ा होता? आर बी बड़ा होता। अगर सेम स्पीड रहता तो आर बी बड़ा होता, 45 डिग्री पे है ना, तो आर बी बड़ा होता। ठीक है, यही सब क्वेश्चन में थोड़ा समझना पड़ता है और चीजों को देखना पड़ता है। लिखा river is flowing from west to east at a speed of 5 meters per minute. A man on the south bank of the river capable of swimming 10 meter per second per minute in still water wants to swim across the river in the shortest time. He should swim in the direction by north. अगर आपके क्वेश्चन में लिखा है शॉर्टेस्ट टाइम, तो क्या हम लोग शॉर्टेस्ट टाइम के लिए ऐसा पढ़े थे कि देखिए सर ये रिवर है और ये रिवर जो है सर वो वेस्ट से ईस्ट की तरफ जा रहा है, है ना? आ, क्या लिखा हुआ है? हाँ, west to east, this is velocity of river. तो आपको अगर इसको पार करना है शॉर्टेस्ट टाइम में तो परपेंडिकुलर ना पार करना होगा। सो, ये आपका ईस्ट का डायरेक्शन है, ये आपका साउथ बैंक पे आप थे, आप उसको पार करना चाहते हैं तो सीधा आप साउथ से नॉर्थ की तरफ है ना हेड करके चलिए। तो ड्यू नॉर्थ करके अगर आप चलिएगा तो ये शॉर्टेस्ट टाइम है। शॉर्टेस्ट टाइम के लिए हम लोग यही पढ़े थे कि जो हमारा वेलोसिटी ऑफ बोट या swimmer with respect to river हो वो हमेशा रिवर करंट पे कैसा होना चाहिए, परपेंडिकुलर होना चाहिए, तब शॉर्टेस्ट टाइम में आप रिवर को पार करते हैं। शॉर्टेस्ट टाइम में रिवर को पार करने के लिए boat with respect to river या swimmer with respect to river, river current पे 90 होना चाहिए। तो भाई नॉर्थ की तरफ आप हेड करके चलो, आप शॉर्टेस्ट टाइम में पहुंचोगे। लिखा in the arrangement shown in figure the end P and Q of an inextensible string moves downward with a uniform speed u.
The mass m moves upward with a speed. अब देखो ये तो है वैसे इक्वेशन ऑफ कंस्ट्रेंट का क्वेश्चन जो हम आपको लॉज ऑफ मोशन में पढ़ाएँगे, लेकिन यहाँ पे अगर आ गया क्वेश्चन तो हम बता दें भाई, एक बात याद रखिएगा, जब आप है ना लॉज ऑफ मोशन पढ़िएगा तो आपको इक्वेशन ऑफ कंस्ट्रेंट सिखाया जाएगा, उसमें एक लाइन है, उसमें एक लाइन क्या है कि component of velocities along the string must be same. जो भी हमारा वेलोसिटी का कंपोनेंट होता है स्ट्रिंग के अलोंग में वो हमेशा सेम होता है। यहां से ऊपर थोड़ा ठीक नहीं बना, चलिए फ्री हैंड ड्रॉइंग। ये मेरा वेलोसिटी ऊपर की तरफ है भी, तो मेरा भी का जो कंपोनेंट स्ट्रिंग के अलोंग में आएगा, भी का जो कंपोनेंट स्ट्रिंग के अलोंग में आएगा, क्या वो भी कॉस थीटा होगा? तो ये जो आपका भी कॉस थीटा है वो लेफ्ट हैंड साइड की तरफ का जो u है उसके साथ बराबर होगा, भी कॉस थीटा u के बराबर। तो अगर आप भी लिखना चाहते हो तो u बाई कॉस थीटा लिखो, u बाई कॉस थीटा या u sec theta, ये आपको लिखना है। तो देख लो कुछ ऑप्शन है, u बाई कॉस थीटा, ये वाला बी ऑप्शन आ रहा है, u बाई कॉस थीटा। इतना वेलोसिटी से मेरा ये जो ब्लॉक है ना कैपिटल एम, ये ऊपर जाएगा, इतने वेलोसिटी से ये ब्लॉक ऊपर जाएगा। ठीक है, चलो बढ़िया, आगे आ जाओ। मल्टीपल चॉइस है, क्वेश्चन नंबर 13 लिखा, consider the motion of the tip of the minute hand of a clock clock in 1 hour. आपके पास कोई एक घड़ी है, उसका मिनट हैंड का बात करते हैं, तो मिनट हैंड एक घंटे में, मिनट हैंड एक घंटे में 60 मिनट कवर करता है और जहां से चलता है वहीं पहुंच जाता है। The displacement is zero, distance covered is zero, average speed is zero, average velocity is zero. अब तुम बोलो मिनट हैंड है और आप एक घंटे का बात करते हैं तो मिनट हैंड जहां से चलता है एक घंटे में वहीं पहुंच जाता है ना। तो याद रखना कि उसका डिस्प्लेसमेंट जीरो है और डिस्प्लेसमेंट जीरो होने से उसका एवरेज वेलोसिटी जीरो है, लेकिन डिस्टेंस कवर्ड या स्पीड ये जीरो नहीं है। डिस्टेंस कवर्ड कितना है तो टू पाई आर, जो उसका पूरा सरकमफ्रेंस होगा वो टू पाई आर, और उसका स्पीड कितना है, मान लो अगर कोई तुमसे पूछ ले कि डिस्टेंस बताइए, तो डिस्टेंस हो गया टू पाई आर, जहाँ r is the radius of the circle. और अगर एवरेज स्पीड तुम बोलो तो जो भी वो डिस्टेंस कवर किया उसको लगा है एक घंटा, तो एक घंटा के लिए अगर तुम चाहो तो साठ मिनट से उसको डिवाइड करो, ठीक है। तो ये उसका एवरेज स्पीड है। Question number thirteen, multiple choice A और डी आंसर करेक्ट। आगे लिखा particle moves along the x axis as x is equals to ut minus two seconds plus a t minus two seconds. The initial velocity of the particle, acceleration of the particle, acceleration of the particle and time t equals to 2 second, particle is at origin. देखो पहले तो आप x is equals to u t minus two, वो सेकंड लिखा हुआ है, plus a t minus two का स्क्वायर है। अब अगर आप वेलोसिटी निकालना चाहते हो तो वेलोसिटी निकालने के लिए x को डिफ्रेंशिएट करोगे, dx by dt करोगे, तो आपके पास आ गया d by dt of ut minus two u और प्लस a। क्या हम इसको अभी लिख सकते हैं ऐसे, टी स्क्वायर प्लस फोर और माइनस फोर्टी। तो तुम यहाँ पे डिफ्रेंसिएशन स्टार्ट करो, ut का डिफ्रेंसिएशन केवल u हो जाएगा, टू यू का डिफ्रेंसिएशन जीरो हो जाएगा, a कांस्टेंट है, टी स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन टू टी हो जाएगा, फोर कांस्टेंट है और माइनस फोर्टी का डिफ्रेंसिएशन फोर हो जाएगा। तो आपके पास वेलोसिटी का जो इक्वेशन आया वो है u plus two a t minus four a. ये वेलोसिटी का इक्वेशन है, ये वेलोसिटी का इक्वेशन। अब अगर आप पहला ऑप्शन चेक करना चाहते हो, फर्स्ट में देखना चाहते हो कि कितना वेलोसिटी से इनिशियल वेलोसिटी कितना है, तो फर्स्ट ऑप्शन के लिए इनिशियल वेलोसिटी के लिए आप t के जगह पे जीरो पुट करो। जब आप t के जगह जीरो पुट करोगे तो आपके v का वैल्यू आएगा u माइनस फोर ए। तो पहला आंसर गलत है। एक्सेलरेशन ऑफ द पार्टिकल हमको निकालना है, एक्सेलरेशन ऑफ पार्टिकल। तो जो आपका v आया ना, इसको एक बार फिर से डिफ्रेंशिएट करते हैं फॉर एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन के लिए आपको dv by dt करना है। तो आप जब इस v को डिफ्रेंशिएट कीजिएगा तो u का डिफ्रेंशिएशन जीरो आ जाएगा, टू ए टी का टू ए आ जाएगा और फोर ए का डिफ्रेंशिएशन जीरो आ जाएगा। तो आपका एक्सेलरेशन आ गया टू ए।
तो फिर ये बी वाला गलत है, सी वाला सही है। Particle acceleration is two A, C वाला सही है। और t equals to two second particle is at origin. तुम जरा देखो, तुम ओरिजिन को चेक करने के लिए है ना एक्स को लेके चलो। फोर्थ ऑप्शन, हमारे पास x का इक्वेशन क्या है? x का इक्वेशन है u t minus zero t minus two और plus a t minus two का स्क्वायर। अगर आप एट ओरिजिन का बात करते हो, आप बात करते हो ओरिजिन पे, तो ओरिजिन के लिए x का वैल्यू जीरो आना चाहिए। तुम खुद सोचो कि x जीरो कब पॉसिबल है? X का वैल्यू जीरो तभी पॉसिबल है जब आप t माइनस टू को जीरो कीजिएगा, क्योंकि जब आप t माइनस टू को जीरो कीजिएगा तो जीरो से u मल्टीप्लाई होके जीरो हो जाएगा और जीरो से a भी मल्टीप्लाई होके जीरो हो जाएगा, ओवरऑल x जीरो हो जाएगा। तो ये टाइम का वैल्यू आया दो सेकेंड, ये भी सही है। तो जो आपका चौथा ऑप्शन है वो भी सही है कि t equals to two second पे पार्टिकल ओरिजिन पे होगा। तो there is two answers, C and D। ठीक है, ये सब क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, इस पे थोड़ा समय देके है ना चीजों को समझा जाता है, सीखा जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन लिखा पिक द करेक्ट स्टेटमेंट, आपको करेक्ट स्टेटमेंट चुनना है। Average speed of a particle in a given time is never less than magnitude of average velocity. देखिए एक बात तो तय है कि जैसे आप लोग ये सीख के बैठे हैं, आपको याद भी है कि जो हमारे डिस्टेंस होता है ये या तो हमारे डिस्प्लेसमेंट के बराबर नहीं तो बड़ा होगा। तो अगर डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट से बड़ा या बराबर होगा तो एवरेज स्पीड भी एवरेज स्पीड भी बड़ा या एटलीस्ट बराबर होगा एवरेज वेलोसिटी से। तो फर्स्ट आंसर इज करेक्ट, बड़ा या बराबर, नेवर लेस देन। आगे देखो, it is possible to have a situation in which dv by dt is non zero but d by dt is zero. हाँ ये सही है, dv by dt non zero होने का मतलब है एक्सेलरेशन नॉन जीरो, और ये dv by dt का मतलब है स्पीड कांस्टेंट, क्योंकि कांस्टेंट स्पीड का ही डिफरेंशिएशन आप जीरो कहोगे। अब तुम सोचो कोई बॉडी कांस्टेंट स्पीड से सर्कल में घूम रहा है तो क्या बोलोगे, उसका एक्सेलरेशन है कि नहीं? हाँ बिल्कुल है। एक्सेलरेशन इसलिए है क्योंकि सर्कल में अगर घूम रहा है तो डायरेक्शन बदल रहा है, तो ये सही है। It is possible to have situation in which dv by dt equals to zero. Just a minute, अगला है the average velocity of a particle is zero in a time interval, it is possible that instantaneous velocity is never zero in that interval. बिल्कुल सही है। देखिए ये बी वाला भी सही आया, ये सी वाला भी सही है। मान लीजिए आप अपने घर से चले, सपोज ये आपका घर है, आप यहाँ से चले कहीं भी, हमेशा दिन भर दिन भर घूमते रहे घूमते रहे और फिर उसके बाद घर आ गए। जब आपसे बोला जाएगा कि चलो भाई तुम निकला था घर से आधा घंटा पहले, आधा घंटा में घूम घाम के आ गया, तो तुम कहीं भी रुका नहीं है, हर जगह तुम्हारे पास कोई ना कोई स्पीड है। तो मैंने फील्ड में खेल रहा था, तो मैंने साइकिल चला रहा था, तुम बाइक पे आना चल रहा था, तुम हर जगह स्पीड है। लेकिन जब तुमसे घर आने के बाद तुमसे पूछा जाएगा what is your average speed, then what what is your average velocity, then your answer should be zero. जबकि आपका एवरेज वेलोसिटी इंस्टेंटेनियस तौर पे बोला जाए तो कहीं भी जीरो नहीं हुआ, हर बार आप चल रहे थे कहीं, लेकिन आपका एवरेज वेलोसिटी अगर पूरे इंटरवल में बोल दिया जाए then your answer is zero. आगे है the average velocity of a particle moving on a straight line is zero in a time interval, it is possible that instantaneous velocity is never zero in the interval. देखिए अगर आप स्ट्रेट लाइन पे हैं तब तो केस टिपिकल है, क्योंकि स्ट्रेट लाइन पे आप तभी एवरेज वेलोसिटी जीरो कर सकते हैं जब आप लौट के वापस आइए। मान लीजिए इस लाइन पे आप जा रहे हैं, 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 जब तक आप रिटर्न नहीं होइएगा, रिटर्न होने के लिए आपको एक बार रुकना पड़ेगा, जब तक आप रिटर्न नहीं होइएगा तब तक आपका एवरेज वेलोसिटी जीरो कैसे हो पाएगा? तो देखिए अगर आप the average velocity of a particle moving on a straight line is zero in a time interval, it is possible that instantaneous velocity is never zero. No, it is not possible कि इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी कहीं भी जीरो ना हो। एक जगह तो जरूर है जहां ये इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी कितना है, जीरो है। तो भाई ये तो नहीं हो सकता कंसेप्ट, ठीक है, ध्यान से। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं। लिखा है ऑब्जेक्ट मे हैव, लिखा है varying speed without having varying velocity. ऐसा नहीं हो सकता। अगर आप स्पीड को वैरी करेंगे ना तो वेलोसिटी वैरी करेगा ही करेगा। क्यों? क्योंकि वेलोसिटी में मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होता है, और स्पीड बदलने का मतलब है मैग्नीट्यूड बदलना, तो ये पॉसिबल नहीं है, ये पॉसिबल नहीं है। सेकंड में लिखा है varying velocity without having varying speed, बिल्कुल पॉसिबल है। कोई बॉडी अगर कांस्टेंट स्पीड से कोई कर्व पाथ पे चले तो कर्व पाथ पे चलने से उसका डायरेक्शन बदलेगा लेकिन स्पीड कांस्टेंट रहेगा, तो ये पॉसिबल है।
Non zero acceleration without having varying velocity. अच्छा सोचिए, अगर वेलोसिटी वैरी ना करे, विदाउट, विदाउट लिखा है, विदाउट हैविंग वैरिंग वेलोसिटी, अगर वेलोसिटी वैरी ना करे तो क्या कभी एक्सेलरेशन एग्जिस्ट कर सकता है? एक्सेलरेशन तो हमेशा होता है rate of change of velocity. तो नॉन जीरो एक्सेलरेशन नहीं है, उस समय जीरो एक्सेलरेशन होगा अगर वेलोसिटी वैरी नहीं करेगा तो। Non zero acceleration without having varying speed, हाँ ये हो सकता है। विदाउट हैविंग वैरिंग स्पीड में वेलोसिटी तो चेंज कर सकता है ना, वेलोसिटी तो कांस्टेंट होगा ये जरूरी नहीं है क्योंकि डायरेक्शन बदल सकता है, तो एक्सेलरेशन उस केस में एग्जिस्ट करता है। समझ पा रहे हो? इन सब क्वेश्चन को बहुत अच्छे से ठंडे दिमाग से एकदम धीरे धीरे पढ़ के समझा जाता है। स्पीड, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन ऐसे समझा जाता है। स्पीड कांस्टेंट, वेलोसिटी मे और may not be constant, acceleration may और मे नॉट बी जीरो। ठीक है, जस्ट वेट, चलो आगे बढ़ते हैं। लिखा है mark the correct statement for a particle going on a straight line. If the velocity and acceleration have opposite sign, the object is slowing down. सही है ना? अगर वेलोसिटी और एक्सेलरेशन दोनों का साइन अपोजिट है, मतलब अगर वेलोसिटी इस डायरेक्शन में है तो एक्सेलरेशन अपोजिट में है, तो वैसे केस में वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड घटता है, velocity is slowing down. If the position and velocity have opposite sign, the particle is moving towards the origin. देखिए जनरली है ना, वेलोसिटी और पोजीशन का कंसेप्ट तुम ऐसे समझो, थोड़ा सा एक डायग्राम भी बना लो। सपोज ये है हम लोगों का बीच में एक ओरिजिन। आप अगर राइट हैंड साइड में हैं, आप अगर राइट हैंड साइड में हैं और लेफ्ट की तरफ घूम रहे हैं, आप अगर लेफ्ट हैंड साइड में हैं और आप राइट की तरफ जा रहे हैं, इसका कंसेप्ट समझिएगा। देखिए अगर आप राइट हैंड साइड में हैं तो आपका एक्स पॉजिटिव है, इस समय अगर आप लेफ्ट की तरफ आ रहे हैं तो भी निगेटिव है, और वहीं अगर आप राइट की तरफ जा रहे हैं तो भी पॉजिटिव है, उस समय आपका एक्स कैसा है, निगेटिव है। तो लिखा है the position and velocity have opposite sign, अगर पोजीशन और वेलोसिटी का अपोजिट साइन है, इसका मतलब है particle is moving towards origin, एकदम सही है। जब हमारा x पॉजिटिव हो रहा है तो उस समय v निगेटिव है तो भी वो ओरिजिन की तरफ जा रहा है, अगर x निगेटिव है v पॉजिटिव है तो भी वो ओरिजिन की तरफ जा रहा है। सी में लिखा है if the velocity is zero at an instant the acceleration should also be zero at that instant. ये शुड जो लग गया ना वो गलत है, एक्सेलरेशन में भी जीरो हो सकता है, जरूरी थोड़ी ना है कि जिस पॉइंट पे वेलोसिटी जीरो होगा वहां पे एक्सेलरेशन जीरो ही हो, जीरो हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। If the velocity is zero for a time interval, the acceleration is zero at any instant within the time interval. अगर वेलोसिटी जीरो है तो उसमें एक्सेलरेशन जीरो होगा किसी इंस्टेंट पे विद इन द टाइम इंटरवल, ये जरूरी नहीं है, ये जरूरी नहीं है, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, ठीक है, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो हम ये बोलेंगे नहीं कि ये होगा ही, ऐसा जरूरी है। क्लियर है? हर लाइन को अच्छे से समझिएगा, मेरे बोलने पे मत जाइए, ध्यान से सोच के दिमाग शांत करके अपना अपना रीजन क्रिएट कीजिए। लिखा है velocity of a particle is zero at t equals to zero. अगर किसी पार्टिकल का वेलोसिटी जीरो है टाइम जीरो पे, तो तुमसे पूछा गया है the acceleration at t equals to zero must be zero. ये वर्ड मस्ट लग गया, ये गलत है। एक्सेलरेशन मे और मे नॉट बी जीरो, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। Acceleration at t equals to zero may be zero, हाँ चलिए भाई बी सही है। If the acceleration is zero for t equals to zero to t equals to 10 second, the speed is also zero in this interval. ये गलत है। अगर कहीं एक्सेलरेशन जीरो है तो स्पीड क्यों जीरो होगा? बॉडी कांस्टेंट स्पीड से नहीं चल सकता है क्या? चल सकता है ना। तो अगर बॉडी कांस्टेंट स्पीड से चल सकता है तो एक्सेलरेशन जीरो होते हुए भी उसका स्पीड तो जीरो नहीं है, तो ये गलत है। If the speed is zero for t equals to zero to t equals to 10 second, the acceleration is also zero in this interval. हाँ ये सही है। अगर आपके एक इंटरवल में स्पीड जीरो है, अगर आपके एक इंटरवल में स्पीड जीरो मतलब बॉडी रुका हुआ है, बॉडी अगर रुका हुआ है तो उसका वेलोसिटी जीरो है, और अगर वेलोसिटी जीरो है तो एक्सेलरेशन भी जीरो है। सब चीज को सोच समझ के कोरिलेट कीजिए। बोला है जीरो से दस सेकेंड तक किसी बॉडी का स्पीड जीरो है, इसका मतलब बॉडी रुका हुआ है, और बॉडी अगर रुका हुआ है तो उसका वेलोसिटी जीरो है, और वेलोसिटी जीरो है तो एक्सेलरेशन भी जीरो है। करेक्ट है? आगे बढ़ो।
19 में लिखा है mark the correct statements. The magnitude of the velocity of a particle is equals to its speed. सही है भाई, जब हमारा वेलोसिटी का आप मैग्नीट्यूड निकालते हैं तो वो उसका स्पीड होता है। वेलोसिटी का magnitude is speed. The magnitude of average velocity in an interval is equals to its average speed in that interval. ये गलत है। जब आप एवरेज वेलोसिटी लेते हैं तो वो डिस्प्लेसमेंट पे डिपेंड करता है, और जब आप एवरेज स्पीड लेते हैं तो वो डिस्टेंस पे डिपेंड करता है। ये सेम हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, तो आप हमेशा तो इसको सही नहीं ना मानेंगे। हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। आप ऐसा अभी भी थोड़ी देर पहले लिखे थे ना कि सर जो एवरेज वेलोसिटी है और जो हमारा एवरेज स्पीड है, इसमें average speed either greater than और इक्वल्स टू, तो ग्रेटर देन और इक्वल्स टू हमेशा इक्वल्स टू थोड़ी ना है। थोड़ा समझ समझ के आराम से धीरे धीरे, ठीक है। It is possible to have a situation in which the speed of a particle is always zero, but the average speed is not zero. ये हो नहीं सकता। अगर स्पीड हमेशा जीरो है इसका मतलब बॉडी चल ही नहीं रहा है। अगर स्पीड हमेशा जीरो है तो बॉडी चल ही नहीं रहा, और अगर बॉडी चल नहीं रहा है तो काहे का डिस्प्लेसमेंट और काहे का डिस्टेंस सब न जीरो होगा, ठीक है। But the average speed is not zero, तो average speed is also zero. It is possible to have a situation in which the speed of the particle is never zero, but the average speed in an interval is zero. ये भी गलत है। अगर पार्टिकल का स्पीड जीरो नहीं है तो वो हमेशा चल रहा है, और अगर चल रहा है तो डिस्टेंस कवर कर रहा है। देखो चाहे वो कोई रास्ते से चले, अगर वो चल रहा है तो वो हमेशा डिस्टेंस कवर कर रहा है, और डिस्टेंस कवर कर रहा है तो आप कभी भी नहीं बोल सकते हैं कि उसका एवरेज स्पीड जीरो होगा। एवरेज स्पीड तो उसके पास कोई ना कोई होगा ही होगा। It is possible to have a situation in which the speed of the particle is never zero but the average speed in interval is zero. ये गलत है, ठीक है। ऐसा सिचुएशन आप नहीं क्रिएट कर सकते। फिर से एक एक लाइन को समझिएगा, वापस से देखिए, समझिए, बार बार दिमाग दौड़ाइए। लिखा है velocity time plot for a particle moving on straight line is given.
बीटी ग्राफ है, स्ट्रेट लाइन है, तो उसका एक्सेलरेशन तो कांस्टेंट होगा ही। क्यों? क्योंकि बीटी ग्राफ का स्लोप एक्सेलरेशन देता है और स्ट्रेट लाइन का स्लोप कांस्टेंट है, इसलिए एक्सेलरेशन कांस्टेंट है। Particle have never turned around, नहीं भाई पार्टिकल रिटर्न हुआ है, क्योंकि जब तुम जीरो से दस सेकंड तक देखोगे, यहां तक ये वाला, तो मेरा वेलोसिटी पॉजिटिव है और डिक्रीज कर रहा है। और जब तुम दस सेकंड से लेके आगे देखोगे नेक्स्ट, तो मेरा वेलोसिटी निगेटिव है और इंक्रीजिंग है। इसका मतलब है कि बीच में वो एक बार एग्जैक्टली दस सेकंड पे वो रुका है, डायरेक्शन बदला है। पहले वो पॉजिटिव की तरफ जा रहा था, फिर वो डायरेक्शन बदल के अब निगेटिव की तरफ जा रहा है। तो वेलोसिटी शुरुआत में प्लस था, बाद में वेलोसिटी निगेटिव हुआ, और ये वो समय है जिसको आप दस सेकंड से दिखा रहे हो। तो इस पूरे प्रोसेस में एक निगेटिव एक्सेलरेशन है जो कांस्टेंट है। तो particle has never turned around, ये तो गलत है, पार्टिकल तो लौटा है भाई। सी है पार्टिकल हैज जीरो डिस्प्लेसमेंट, हाँ एक टाइम है जहां पार्टिकल का जीरो डिस्प्लेसमेंट है, लेकिन वो टाइम आपको बताना पड़ेगा, और वो टाइम है जीरो से लेके बीस सेकेंड। जीरो से लेके बीस सेकेंड तक पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट जीरो है। जीरो से लेके बीस सेकेंड तक के एवरेज टाइम में, टाइम इंटरवल में डिस्प्लेसमेंट जीरो है, लेकिन यहाँ पे कोई वैसा टाइम मेंशन नहीं है, इसलिए हम इसको सपोर्ट नहीं करेंगे। डी में लिखा है average speed in the interval zero to ten second is the same as the average speed in the interval ten to twenty second. हाँ ये सही है, एवरेज स्पीड का वैल्यू जीरो से दस सेकंड में जितना है उतना ही दस से बीस सेकंड में है, एकदम सही है। क्यों? क्योंकि आप देखिए सिमिलर ट्रायंगल बन रहा है, जो एरिया यहाँ आएगा वही एरिया यहाँ आएगा, और अगर एरिया सेम है तो डिस्टेंस कवर्ड सेम है, टाइम गैप भी दस दस सेकंड का है तो स्पीड भी सेम है, ठीक है। तो ये चीज था इसमें, ध्यान से देखना समझना, ये सब बहुत अच्छा क्वेश्चन है, समय दे दे के है ना इस पे थोड़ा सा एक बार अगर आप फिगर आउट कर लेना, दिमाग में अगर एक बार चीज बैठ जाए ना तो ये बहुत इंटरेस्टिंग हो जाता है। Twenty one, figure shows the position of a particle moving on the x axis as a function of time. यहाँ पोजीशन का टाइम के साथ function. Particle has comes to rest six times. देखिए भाई रेस्ट में आने का मतलब है भी जीरो होना, भी जीरो मतलब रेस्ट, और एक्सटी ग्राफ में भी जीरो होना का मतलब है स्लोप जीरो होना, क्योंकि वही वेलोसिटी बताता है। तो देखो स्लोप कहाँ कहाँ जीरो हुआ हम आपको दिखाते हैं। एक बार यहाँ जीरो हुआ, एक बार यहाँ जीरो हुआ, एक बार यहाँ तीन, ये चार, ये पांच और ये छह। हाँ वाकई में छह बार स्लोप जीरो हुआ तो particle comes to rest six times. Maximum speed is at t equals to six second. देखिए स्पीड तो मैक्सिमम तब होगा ना जब स्लोप मैक्सिमम होगा। स्पीड मैक्सिमम होने का मतलब है स्लोप मैक्सिमम होना। तो सबसे ज्यादा स्लोप कहाँ है? क्या छह सेकंड पे सबसे ज्यादा स्लोप आपको दिखाई दे रहा है? छह सेकंड पे आपको सबसे ज्यादा स्लोप दिखाई दे रहा है? नहीं, हमको ऐसा नहीं दिखाई दे, हमको तो सबसे ज्यादा स्लोप यहाँ टू के आसपास दिख रहा है। देखो हमको सबसे ज्यादा स्लोप यहाँ दिख रहा है, मैक्सिमम स्लोप। ये छह वाला जो स्लोप है वो मैक्सिमम जैसा तो नहीं लग रहा है ना, देख रहे हो? तो मेरे हिसाब से ये नहीं होना चाहिए, लेकिन थोड़ा ये और बारीकी से देखने वाला मसला है, तो ग्राफ और एक्यूरेट होने से ज्यादा है। हमको लग रहा है ये दो सेकंड के आसपास का maximum. The velocity remains positive for t equals to zero to t equals to six second. Velocity remains positive for this, एकदम सही है क्योंकि आपका डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव है। ना ना ना, गलत बोल दिया क्या? अगर हम जीरो से लेके छह सेकंड तक बात करेंगे तो हमको लगता है कि इसके पास कुछ पॉजिटिव एक्सेलरेशन है, हमेशा नहीं है। The velocity remains positive for zero to six second, ऐसा गलत है, रिमेन्स नहीं बोल सकते क्योंकि जहां स्लोप पॉजिटिव हुआ, देखो जैसे ये स्लोप पॉजिटिव है तो मेरा भी पॉजिटिव हो गया, लेकिन जहां स्लोप, जैसे यही वाला स्लोप आप पकड़ो, चलो इसको दिखाते हैं, ये वाला स्लोप, ये वाला मेरा स्लोप निगेटिव है तो भाई यहाँ पे भी निगेटिव हो गया। तो ऐसा नहीं है कि केवल वेलोसिटी हमेशा पॉजिटिव ही रहा है, कभी कभी वेलोसिटी प्लस हुआ है, कभी कभी माइनस हुआ है। The average velocity for the total period shown is negative. अच्छा यहाँ का अब आपको बात करना है एकदम लास्ट वाले पॉइंट पे और इस पर, जरा उन दोनों का हॉरिजॉन्टल लेवल चेक कर लो। मान के चलो कि उसके नीचे ही है, तो उसके नीचे है तो डिस्प्लेसमेंट मेरा निगेटिव है, और डिस्प्लेसमेंट अगर निगेटिव है तो एवरेज वेलोसिटी भी निगेटिव। तो आपका ए और डी दो आंसर आएगा, ठीक है, ए और डी दो आंसर। ये सब बहुत बढ़िया, ग्राफ पे बेस्ट क्वेश्चन।
लिखा है the acceleration of a particle as seen from the two frame S1 and S2 have equal magnitude 4। Equal magnitude है, इक्वल एक्सेलरेशन नहीं है, इक्वल मैग्नीट्यूड है। The frame must be at rest with respect to each other. <clears throat> Must लग गया, गलत है। अगर यहाँ में लिखा रहता ना तो सही हो जाता। जरूरी नहीं है कि खाली रेस्ट में ही रहे, क्योंकि बहुत सारा कंडीशन होता है जिससे ये कंडीशन आप जो दिया गया सिचुएशन है वो अचीव कर सकते हैं, तो यहाँ मस्ट होना गलत। The frame may be moving with respect to each other but neither should be accelerated with respect to each other. ये सही है। फ्रेम जो है वो एक दूसरे के रिस्पेक्ट में मूव कर रहा है लेकिन एक दूसरे के रिस्पेक्ट में एक्सेलरेट नहीं कर रहा है, ये सही है। अगर एक दूसरे के रिस्पेक्ट में एक्सेलरेट करता तो एक अलग फ्रेम का पार्टिकल का एक्सेलरेशन दोनों के रिस्पेक्ट में सेम नहीं होता है, ठीक है। The acceleration of S2 with respect to S1 may either be 0 or 8, ये भी सही है। The acceleration of S2 with respect to S1 may either be 0 or 8. Either be 0 और 8 का मतलब है या तो दोनों फ्रेम, देखिए जैसे मान लीजिए ये पार्टिकल है P, मेरा S1 फ्रेम राइट में जा रहा है, मेरा S2 फ्रेम भी राइट में जा रहा है और दोनों का अपना अपना एक्सेलरेशन 4 है, दोनों का अपना अपना एक्सेलरेशन 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है। अब देखो दोनों को लगेगा, सुनना अच्छे से, कंफ्यूजन हो सकता है। S1 को भी लगेगा कि P का एक्सेलरेशन है, P का एक्सेलरेशन है 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का लेफ्ट की तरफ, S2 को भी लगेगा कि P का एक्सेलरेशन है 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का लेफ्ट की तरफ, लेकिन S1 और S2 का आपस में रिलेटिव एक्सेलरेशन 0 है। यही केस आप एक बार और बना सकते हैं कि मान लीजिए मेरा S1 जो है वो राइट की तरफ जा रहा है 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से और मेरा S2 जो है वो लेफ्ट की तरफ जा रहा है, S2 जो है वो लेफ्ट की तरफ जा रहा है 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से। अब इन दोनों को लगेगा कि P पॉइंट का एक्सेलरेशन है 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, लेकिन जब S1 और S2 आपस में एक दूसरे को देखेगा तो उसको एक्सेलरेशन दिखेगा 8। तो C is right, C is right. या तो उनके बीच का एक्सेलरेशन 0 है या फिर 8 है। मे बी मस्ट भी बोलना गलत है, क्यों? क्योंकि आप 90 अपोजिट और सेम करने की जगह कुछ और एंगल कर लीजिए। The acceleration of S2 with respect to S1 may be any between 0 and 8। एकदम सही, यही तो हम बोल रहे हैं कि आप उनके बीच का चेंज कीजिए ना। मान लीजिए जैसे हम ऐसे बता देंगे, जरा देखना ध्यान से कि ये मेरा P पॉइंट है, S1 जा रहा है इधर Four metre per second square से, और S2 जा रहा है इधर four metre per second square से। तो S1 और S2 दोनों के रिस्पेक्ट में P पॉइंट का acceleration four metre per second square है, लेकिन S1 का S2 के रिस्पेक्ट में या S2 का S1 के रिस्पेक्ट में जो एक्सेलरेशन है वो जीरो से एट के बीच है। जीरो मतलब कहाँ आया था, कहाँ हम लोगों का इन दोनों के बीच का relative acceleration S one two, यहाँ रिलेटिव कितना आया था जीरो, और इस केस में हम लोगों का एस वन टू, इस केस में हम लोगों का एस रिलेटिव कितना आया था एट। तो यहाँ S1 के रिस्पेक्ट में P का एक्सेलरेशन या S2 के रिस्पेक्ट में P का एक्सेलरेशन फोर है, लेकिन S1 और S2 के रिस्पेक्ट में अगर हम बोलेंगे कि यहाँ पे S1 S2 का एक्सेलरेशन क्या है तो जीरो से एट के बीच है कुछ। तो B, C and D are correct answer. ठीक है, चलो बहुत बढ़िया, यहाँ तक थोड़ा सेव कर लेते हैं।